किसान भाइयों नमस्कार, हमारी आज की इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज हम यहाँ पर आप लोगों को दो चीज़ों के विषय में बताएंगे। हमने यहाँ पर कुछ छप्पन कद्दू भी लगाया हुआ है और इसी के साथ ज़ुकिनी भी लगाया हुआ है। यहाँ पर कुछ नाम में थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है, इस सब्जी को क्या कहते हैं, छप्पन कद्दू कहते हैं या summer squesh कहते हैं या ज़ुकिनी कहते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दो वैरायटी के लगे हुए हैं। एक में जो गोल कद्दू के जैसा फल आता है तो आप इसे छप्पन कद्दू कह सकते हैं या इसे आप summer squesh भी कह सकते हैं। और बगल में हमारा ये जो दूसरा वैरायटी लगी हुई है, ये जो लंबे साइज़ में आती है तो इसे ज़ुकिनी कहा जाता है। तो इसमें दो वैरायटियाँ मेन रूप से आती हैं, एक तो इसमें जो है गोल आता है कद्दू जैसा और एक ये लंबा आता है। इसमें कलर का भी इफेक्ट रहता है, ये इसमें जो है ग्रीन कलर में है, इसमें लाइट ग्रीन भी आता है और एक येलो कलर का भी आता है। इसी तरीके से ये जो छप्पन कद्दू में है, इसमें ये लाइट ग्रीन है, इसमें डार्क ग्रीन भी आता है और येलो भी आता है। तो इस दोनों की अगर हम बात करें तो तीन तीन वैरायटियाँ इसमें दोनों में हो जाती हैं, तो टोटल छः टाइप के हो गए हैं। तो आप इसमें से किसी की भी खेती कर सकते हैं। और इसमें बात करें, इसकी जो पत्तियां हैं, इसके पत्तियों के पीछे कांटे नहीं होते हैं, बहुत कम होते हैं। लेकिन यदि आप इसमें छप्पन कद्दू की बात करें तो आप इसको जिस भी प्लॉट में लगाएंगे आपको घास का मैनेजमेंट पहले से करके रखना होगा, आपको मल्चिंग लगाना होगा, क्योंकि इसमें आप निराई नहीं करवा सकते हैं, हाथ कट जाते हैं क्योंकि बहुत इसमें कांटे होते हैं, तो मज़दूर से निरवाई नहीं करा सकते हैं। इस वाले प्लॉट में निराई हो सकती है। तो यहाँ पर ये जो summer squesh या इसे ज़ुकिनी कह सकते हैं, इसकी जो ये वाली साइज़ है मार्केट में यही साइज़ ले जानी होती है और ये साइज़ अधिकतर क्षेत्रों में चलती है जहाँ पर इसकी अधिक खेती होती है। लेकिन हमारे क्षेत्र में इसका दो गुना या ढाई गुना का भी साइज़ हो जाता है तो हम उसकी तुड़ाई करते हैं, क्योंकि इससे ये साइज़ बड़ी मिलती है और इसका जो है वज़न ज़्यादा जाता है और रेट लगभग वही मिल जाता है, क्योंकि छोटा छोटे साइज़ की भी तुड़ाई करने पे हमें वही रेट मिलने वाला है, तो बड़े वाले में भी वही रेट मिलने वाला, तो इसकी हम बड़े में ही तुड़ाई करते हैं। और यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, इसमें भी वैसे ही छप्पन कद्दू के जैसे फल निकलते ही रहते हैं। ये इधर अभी छोटा है, जब नीचे वाले की तुड़ाई कर देंगे तो ये ऊपर वाले जो फल हैं ये भी बड़े होते जाएंगे। इसमें यदि आप पोषक तत्वों का अच्छा प्रबंधन करते हैं तो आपके जो दो दो तीन तीन फल बड़े होते रहेंगे और नीचे की साइड से आप फलों को काटते रहेंगे तो आगे जो ऊपर के साइज़ के हैं वो भी अपना बढ़ते जाएंगे। तो दोनों ही ये लगभग लगभग वैसे ही हैं, बस इसमें मंडी में रेट का थोड़ा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि रेट का मतलब ये है कि ये नई सब्ज़ी है, इसको बताना पड़ता है। और ये कद्दू के जैसा लगता है, आप इसमें ग्रीन कलर लेते हैं तो एकदम सेम कद्दू या छोटी कोहड़ी की जैसी लगती है, तो इसको बताने की ज़रूरत नहीं होती है, बिक्री भी आसानी से हो जाती है और रेट भी थोड़ा अच्छा मिलता है। इसका रेट इस समय हमारे मंडी में थोड़ा पाँच रुपये डाउन इससे चल रहा है। और ये सब ठंडियों के ही सीज़न की फसल हैं, तो ठंडियों में इसकी बिक्री होती है। और इस समय ठंडियों में मटर का भी वो रहता है, मटर की सबसे ज़्यादा बिक्री होती है, तो इन सब का थोड़ा सा असर पड़ता है मंडियों में। तो यदि इसका जो प्रोडक्शन है ये फरवरी महीने में निकलता है, क्योंकि जो यहाँ पर हमारे क्षेत्र में या और किसी भी क्षेत्र में लंबी लताएँ वाले कद्दू होती हैं, इन सब का जो मंड मार्केट में ये सब आती हैं, ये मार्च की स्टार्टिंग से ही आ पाती हैं, इससे पहले नहीं आ पाती हैं। तो ये एक समय होता है कि आप इसका फरवरी में निकलता है तो इसका जो हमें अच्छा रेट मिल जाता है।
और इधर दिसंबर और जनवरी में इसकी डिमांड थोड़ा कम रहती है, जो क्योंकि अभी जो हमारा ये कद्दू लगा हुआ है मार्केट में जाता है, काफ़ी अधिक संख्या में यहाँ पर कद्दू हमारे लगे भी हुए हैं। तो डेली का जो है करीब जो है पचास के जी से ऊपर ही यहाँ पर निकल जाता है, तो बिक्री में भी थोड़ी बहुत समस्या आ रही है। आपके क्षेत्र में इसका जैसा डिमांड है आप उसके हिसाब से इसकी खेती कर सकते हैं। ट्रायल लेने के लिए आप शुरुआत में थोड़े से स्तर पर आप खेती करिए, पचास ग्राम सीड लगाइए। और यदि आप इसकी खेती के विषय में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट करें, और यदि अधिकतर लोगों का कमेंट आता है और इसकी खेती की जानकारी चाहते हैं तो हम इस पर एक डिटेल वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो किसान भाई हमारे आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नए वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।